नमस्कार आप सभी का फिल्मी बृतान पर स्वागत है बोलीबुट के महान अभिनेता दिलिप कुमार एक से बढ़कर एक सांदार फिल्मों में अपने अभिने का जलवा विखेरा है जिनको देखकर लोग रोमांचित हो उठते हैं लेकिन दिलिप सहब की कुछ ऐसी भी फिल फिल्में थी जिनके निर्माड की सुरुवात हुई और निर्माड भी हुआ लेकिन रिलीज नहीं हो सकी थी ऐसी एक फिल्म आग की दर्या थी पहले इसमें कोई शर्ट था लेकिन अब सुबूत हमारे सामने मौजूद है इसी डिफेक्टिव पावर जेनरेटिंग यूनिट की वज़ए से इससे पहले हमारे दो हवाई जास क्रैश हो चुके हैं आज हम इस वीडियो में दिलिफ सहाब के इस अन्रिलीज फिल्म के बारे में पूरी जानकारी देंगे और इसका दूरलब दिरिश से भी दिखाएंगे तो आप लोगों से हाँ जुड़कर निमेदन है कि किर्पया वीडियों को लाइक और सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवस्थ दबा दें और इस वीडियों के अंतक बने रहें आग का दरिया फिल्म का निर्माण साल 1984 में सुरू हुआ था और यहा फिल्म साल 1990 में बन कर पूरी हुई थी लेकिन यहा फिल्म परदे पर नहीं आ सकी थी इस फिल्म में दिलिप कुमार और एखा मुख्य भुमिकाओं में थे इसके अलावा अमरिता सिंग, अवतार गील, राजीव कपूर और पदमीनी कुलहा पूरे इत्यादी ने भी अपने अभिने का जलवा विखेरा था इस फिल्म को निर्देशित किया था एस वी राजेंदर बाबू ने प्रड्यूस किया था आर वेंकट रमन और इस फिल्म का निर्माड प्रिमालय पोड़क्सन के बनर तले हुआ था इस फिल्म में संगीत दिया था लच्छिमी कांत पैरेलाल ने और आग की दरिया फिल्म की कहानी पटकता, संबाद और गीत राजेंदर कृष्ण के दुवारा लिखे गए थे साल 1984 में राज कुमार और हिमा मालनी के साथ सरारा फिल्म को पूरा करने के बाद निर्देशक राजेंदर सिंग बागू ने बड़ी फिल्म आग की दरिया का निर्मार सुरू किया था जिसमें दिलिप कुमार और एखा जैसे बड़े और परमुक सितारों के साथ सुरू करने के लिए फिल्म के निर्माता निर्देशक और राजेंदर कृष्ण और यहां तक की फिल्म से जुड़ा हर कोई बहुत ही उससाहित थे उस समय निर्देशक ने कहा था कि यहाँ फि निर्माता और फाइनसर के लिए समस्यां उत्पन होने लगी थी हलंकि साल 1990 में दिलिप कुमार सहब ने कोट रूम के द्रिश्यों की सूटिंग की और फिर घोषणा किया कि फिल्म पूरी बनकर तयार हो गई है और एक विग्यापन भी जारी किया गया जिसके प्रसुत करत दिलिप कुमार थे लेकिन दुर्भाग से रिलीज नहीं हो सकी थी उस वक्त दिलिप कुमार सहब ने की इंटर्विव में फिल्म के रिलीज में क्यों देरी हो रही है उसका कारण बताया था उन्होंने कहा था कि कुछ लीगल फाइनेंशल प्रॉब्लम है इसलिए फिल्म क प्रोडूसर के फैनाइंसर को भी थे और अभी तक प्राब्लम का होल जो है वह इस फिल्म के ऊपर है आग के दरिया के निर्दसक राजेंद्र सिंग बाबू ने भी एक इंटर्विव में बताया था कि फिल्म को वित्ती विवात के कारण सुरू में रिलीज नहीं किया जा सका और 20 के वर्षों में फिल्म का मूल प्रींट बुरी तरह से छती घ्रस्त हो गया था लेकिन साल दोजार्शावदा के आसपास राजेंद्र श्रिंग बाबू को सिंगापूर में एक वित्रक के पास फिल्म का मूल प्रींट मिला था जिसके बाद साल 2014 में फिल्म को रिलीज करने की घुसना की गई थी हलांकि बाद में सायद फिल्म फिर से रिलीज नहीं हो सकी थी हलांकि फिल्म के गीतों का आडियों के सेट साल 1995 में रिलीज किया गया था गानों का लिंक में description में दे दूंगा चाहें तो आप देख और सुन सकते हैं पहले आप लोग इस फिल्म का कुछ दुरलब दृस से देखिए फिर हम इसके बारे में कुछ और जानकारी देंगे पहले इसमें कोई शर्त था लेकिन अब सुबूत हमारे सामने मौजूद है इसी defective power generating unit की वज़े से इससे पहले हमारे दो हवाई जास crash हो चुके हैं जंकराल जी शेख हावाद बोल रहा हूं बहुत बुरी खाबर है Commodore Arjun Marez not land is test play successfully और मुझे पुरा यकीन है कि वो हमारे खिलाफ सेबोटेश का point establish करने की पूरी कोशिश करेगा मुझे लगता है कि वो अब हमारी कंपनी के खिलाब inquiry commission बिठाएंगे तुम लोगों को consult करने के बाद ही वो jet fighter के duplicate parts हमने बनाए और air force को supply किये तुम लोगों ने कहा था कि वो parts बिलकुल safe हैं कोई हाथसा नहीं होगा अरजुन प्लीस नाराज मत होना I'm sorry I couldn't help it यहो क्या रहा है और हैं यह सब लोग अरजुन क्या हुआ कि ममी का घर पेंट हो रहा था ना तो इसलिए सब को यहां इंवाट कर लिया मैं इंकार नहीं कर सके पीस अरजुन for my sake be nice to them okay please कुष्टा ये वहाँ बच्च का दोनों को निखाना है इस जन्द में तुम चीतों की निखाना है आगे की दरिया फिल्म की कहानी पटकथा संबाद और गीत राजेंद कृष्ट के द्वारा लिखे गए थे और यही उनकी आखरी फिल्म थी क्योंकि साल 1987 में उनकी मृत्य हो गई थी इसके अलमा दिलिप कुमार की एक और फिल्म धर्माधिकारी के लिए भी राजेंद कृष्ट ने संबाद लिखे थे ज और यह चोपड़ा ने अग्यात काड़ों से समर्थन भी किया था हलांकि अभीता किया रहस्य बना हुआ है कि आग की दरिया और अमेश सिप्पी की सकती दोनों एक ही फिल्म थी बतादें कि आग की दरिया नामा के एक फिल्म का निर्माड साल 1903 में भी हुआ था वहीं इस 1978 में आई बिनोत खन्ना की फिल्म खून की पुकार का नाम भी पहले आग का दरिया था लेकिन बाद में बदल दिया गया था हलांकि दिलिप कुमार और रेखा द्वारा अभिनीत फिल्म आग की दरिया अगर रिलीज हो जाए तो बड़ी हिट साबित हो सकती है क्योंकि वर मेरी मिहनत पसंद आई हो तो क्रिपया वीडियों को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें जैहिंद धन्नवाद